गास पर नंगे पाफ चलने के फाइदे ये कुद्रत हमें बहुत कुछ देती है बस अगर हम उसका सदुप्योग करना सीखने तो जीवन आसान हो जाएगा हम मशीनों में अपनी लाइफ को आसान बनाने की रा को खोचते रहते हैं किन्तु ये कुद्रत हमें बिना कुछ मांगे ही बहुत कुछ दे देती है अगर हम प्रकृती को समझ कर उससे मिलने वाले फाइदों को जान लेंगे तो हमारा लाइफ स्टाइल ही बदल जाएगा आज यहाँ प्रकृती से मिलने वाले जिस फायदे के बारे में हम बताने जा रहे हैं उसके बारे में शायद आपने पहले जाना भी हो लेकिन इतनी गहराई से नहीं घास पर चलने का फायदा जी हाँ यदि आप सुबा सवेरे घास पर नंगे पाउफ चलते हैं तो आपको इसके कहीं सारे फायदे मिलते हैं ये लाप तन से लेकर मस्तिश्क तक्के हैं आखों के लिए लाप दायक घास पर सुबा चलने से आखों की रोशनी तेज होती है डॉक्टरों के मताबिक जब हम घास पर नंगे पाउफ चलते हैं तो चलते समय हमारे पाउफ के अंगूठे और पहली दो उंगलियों पर प्रेशर पड़ता है ये वो दो पॉइंट्स हैं जिन्हें अक्यो प्रेशर के अनुसार यदि नियमित रूप से दबाया जाए तो आँखे स्वस्थ रहती हैं तन एवा मन की शान्ती घास पर चलने का दूसरा फाइदा सभी के काम का है यदि आप सुभा नंगे पाव घास पर चलते हैं तो आपके पाव रिलाक्स हो जाते हैं यदि आपके पाव में किसी प्रकार का कोई दर्द है या फिर कोई तकलीफ चल रही है तो वो कम हो जाएगी इसके अलावा सुभा के ठंडे वातावरन में घास पर चलने से मन और मस्तिश्क को भी शान्ती मिलती है आप तरो ताजा महसूस करते हैं और पूरा दिन अच्छा गुजरता है यदि आपको फ्रेश ओक्सीजन चाहिए तो सुभा घास पर जरूर चलें हर्याली के बीच रहें और ताजगी को गहराई से महसूस करें शरीर के मेगनेटिक तत्व घास पर चलने का ये फाइदा आपने पहले कभी नहीं जाना होगा ये फाइदा हमारी बॉडी की मेगनेटिक फील्ड यानि की चुम्बकिय क्षेत्र को मिलता है साइन्स के माने तो धर्ती के भीतर एक प्रकार का चुम्बकिय तत्व होता है यदि हम बिना जूते पहने जमीन पर चलेंगे तो हम इस चुम्बकिय तत्व के संपर्प में आते हैं इसके संपर्क में आने से ही हमारे कहीं सारे शारीरिक योग अपने आप ही नश्ट हो जाते हैं अगर आपको ये विडियो पसंद आया तो इसे शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चानल